आप लोगों ने देखा होगा कि हाल ही में यानी कि 1 फरवरी 2023 को हमारी वित्त मंत्री साहिबा, जिनका नाम है निर्मला सीतारमन, इन्होंने बजट पेश किया है। और ये बजट आप देखेंगे 2023 और 2024 के लिए है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इससे एक दिन पहले यानी कि 31 जनवरी को आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया गया था और जिसके बारे में हम लोग पिछली क्लास में विस्तार से चर्चा भी कर चुके थे। और आर्थिक सर्वेक्षण में क्या रहता है ना, पिछले साल की जो उपलब्धियां रहती हैं, जो कुछ हुआ होता है उसके बारे में बताया जाता है और बजट आने वाले साल के लिए रहता है। जैसे अभी आप देखेंगे तो आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 होगा और बजट 2023-24 के लिए रहेगा, ठीक है। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, खासकर आप देखिए UPSC यानी कि सिविल सर्विस की बात कर रहा हूं, या फिर आप देखिए स्टेट PCS एग्जाम होते रहते हैं, या फिर आपके वनडे एग्जाम होते रहते हैं, सेंट्रल लेवल पर तमाम एग्जाम होते हैं और आपके स्टेट लेवल पर भी तमाम एग्जाम होते हैं। इनमें आप देखेंगे कि हर साल क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं बजट से। और वैसे भी मुझे लगता है कि अगर भारत में रह रहे हैं आप लोग तो अपने बजट के बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर होना चाहिए। और बजट को अगर आप लोग इस तरह से समझें ना तो बहुत बेहतर तरीके से आप लोग समझ पाएंगे कि आप लोग एक परिवार में रह रहे होंगे, देश को एक बार परिवार मान लीजिए आप लोग। आप देखते होंगे कि आपके घर में, आपके परिवार में आय भी होती होगी, कहीं से तो पैसा आता होगा और कहीं खर्च भी होता होगा, ये भी पक्का है। तो आप लोग मान लीजिए कि एक साल के लिए आपके परिवार का जो मुखिया है वो बजट बना के रखता है, इतना पैसा खर्च किया जाएगा। फिर आप देखेंगे जैसे ही वो साल खत्म होगा तो अगले साल के लिए बजट फिर से रखेगा, लेकिन पिछले साल में जो साल गुजरा है इसमें क्या उपलब्धियां रही हैं, क्या-क्या काम हुए हैं, उसको भी वो देखेगा, समझेगा। तो उसी को आप लोग समझिएगा बजट, ठीक है। और अपने परिवारों में भी अगर आप लोग कहीं रह रहे हैं परिवार से अलग, तब भी आप देखते होंगे कि घर से आपको पैसा आता है, उस पैसे को आप लोग कहीं तो खर्च करते हैं, ठीक है। और आप देखेंगे कि बजट की अगर एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं बजट के बारे में, फिर हम लोग अभी जो वर्तमान बजट है 2023-24 का, इसके जो महत्वपूर्ण पॉइंट है, कीवर्ड हैं, उनके बारे में भी हम लोग बात कर लेते हैं।
क्या खास बजट की इस बार की बातें रही हैं। देखिए हमारा प्यारा भारत है, क्या है? भारत है। और संविधान की अगर अनुच्छेद आप लोग 112 को पढ़ेंगे ना, आर्टिकल 112 को, तो इसमें आप देखते हैं कि वार्षिक वित्तीय विवरण की बात कही गई है। बजट शब्द का उल्लेख संविधान में नहीं किया गया है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। हो सकता है कि आप देखेंगे क्या एक लाइन में आप लोगों से पूछ ले या इंटरव्यू में कहीं पूछ ले आपसे, क्या बजट शब्द का उल्लेख संविधान में मिला है? मिलता है तो बिल्कुल नहीं मिलता है। वार्षिक वित्तीय विवरण की बात कही गई है अनुच्छेद 112 में, ठीक है। और संविधान के मुताबिक सरकार को हर वर्ष, हर साल वित्त वर्ष की शुरुआत में संसद में बजट पेश करना होता है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और बजट की नींव कैसी रखी जाती है, तो देश में किसी साल उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं की मौजूदा बाजार कीमत को नॉमिनल जीडीपी कहते हैं। जीडीपी आप लोग सुनते हैं ना, उसी की बात हो रही है, क्योंकि बगैर इसे बजट की बुनियाद या नींव भी कहा जाता है नॉमिनल जीडीपी को, क्योंकि बगैर नॉमिनल जीडीपी जाने अगले साल का बजट बनाना संभव ही नहीं है। और बजट के लिए राजकोषीय घाटा का लक्ष्य कितना जरूरी है ये भी आप लोग जान लीजिए। राजकोषीय घाटा नॉमिनल जीडीपी के फीसदी में तय किया जाता है और राजकोषीय घाटा का जो लेवल तय होता है सरकार उस साल वही वहीं तक कर्ज लेती है। अगर नॉमिनल जीडीपी ज्यादा होगी तो सरकार अपना खर्च चलाने के लिए बाजार से ज्यादा कर्ज लेगी। अब आप लोग कहोगे कि राजकोषीय घाटा क्या है, तो आप देखते होंगे कि आपको दस हजार रुपये मिल रहे हैं, कभी आप लोगों ने देखा होगा कि बारह हजार रुपये खर्च हो जाते हैं, यानी कि दो हजार रुपये का नुकसान, घाटा होता है आप लोगों को, तो उसी को आप लोग राजकोषीय घाटा कह देते हैं। सरकार के कुल राजस्व और कुल व्यय के बीच का जो अंतर होता है उसे राजकोषीय घाटा कह देते हैं, यानी कि हमें घाटा हो रहा है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और कैसे शुरू होती है बजट बनाने की प्रक्रिया, ये भी सवाल आप लोगों के दिमाग में आता होगा। तो बजट बनाने की प्रक्रिया संसद में इसे पेश करने से छह महीने पहले शुरू हो जाती है। यह काफी लंबी चौड़ी प्रक्रिया होती है, क्योंकि कोई अपने एक परिवार, छोटा परिवार होता है और देश में आप देखिए करोड़ों लोग रह रहे हैं और सभी लोगों के बारे में ध्यान भी रखना है, महिलाओं के बारे में ध्यान रखना है, जो पिछड़े समाज हैं क्या योजनाएं उनके लिए होनी चाहिए, उन सबको भी ध्यान रखना होता है, कहाँ से आएगा, कैसे आएगा, कैसे खर्च होगा, ये भी ध्यान रखना होगा। तो इसके लिए लंबा समय लगता है। और इसके तहत अलग-अलग प्रशासनिक निकायों से आंकड़े मंगाए जाते हैं। इन आंकड़ों से पता किया जाता है कि उन्हें कितने फंड की जरूरत पड़ेगी। और इसके साथ ही यह तय किया जाता है कि जन कल्याण योजनाओं के लिए कितने पैसों की जरूरत होगी और इसी हिसाब से अलग-अलग मंत्रालयों को फंड दिया जाता है, पैसा दिया जाता है। क्या दिया जाता है? पैसा दिया जाता है।
और बजट बनाने में वित्त मंत्री के अलावा वित्त सचिव, राजस्व सचिव, व्यय सचिव की अहम भूमिका होती है। और इस दौरान हर रोज कई बार वित्त मंत्री से उनकी बजट के सिलसिले पर बातचीत भी होती है। बैठक या तो नॉर्थ ब्लॉक जहां वित्त मंत्रालय है वहां होती है, या वित्त मंत्री साहिबा के घर होती है, वित्त मंत्री के घर होती है। और बजट बनाने के दौरान पूरी टीम को प्रधानमंत्री, वित्त मंत्री, योजना आयोग के उपाध्यक्ष का सहयोग भी मिलता है। अब आप देखिए नीति आयोग आ चुका है योजना आयोग के स्थान पर 2015 में। बजट पेश करने से पहले विभिन्न उद्योगों के प्रतिनिधियों और उद्योग संगठनों के लोगों से भी वित्त मंत्री सलाह मशवरा, मशवरा करती हैं। ठीक है। और बजट में क्या-क्या शामिल होता है? तो सरकार का आम बजट मूल, मूल रूप से उसके खर्चे और राजस्व का ब्यौरा होता है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और स्वतंत्र भारत की अगर हम लोग पहले बजट की बात करें आज़ादी के, तो आप सभी जानते हैं कि 15 अगस्त 1947 को आपको आज़ादी मिली थी। इसीलिए आप देखते होंगे कि हर साल 15 अगस्त को आप लोग स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। स्वतंत्र भारत का पहला बजट ए षणमुगम चेट्टी ने 26 नवंबर 1947 को पेश किया था। ये जरूर डेट आप लोग याद रखिए, 26 नवंबर 1947 को। हालांकि इसमें सिर्फ अर्थव्यवस्था की समीक्षा की गई थी, कोई टैक्स नहीं लगाया गया था। और बजट में शामिल प्रस्तावों को संसद के अनुमोदन की जरूरत होती है और संसद की मौजूद मंजूरी मिल जाने के बाद ये प्रस्ताव 1 अप्रैल से लागू हो जाते हैं और अगले मार्च 31 मार्च तक ये जारी रहते हैं। और 1973 से लेकर अब तक आप देखेंगे कितने 73 आम बजट प्रस्तुत हो चुके हैं लगभग, समझ रहे हैं आप लोग? तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। षणमुगम मुगम चिट्टी के बाद वित्त मंत्री जॉन मथाई ने पहला संयुक्त भारत का बजट पेश किया था, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। और मोरारजी देसाई के बाद सर्वाधिक बजट पेश करने का रिकॉर्ड पी चिदम्बरम का है, तो ये भी आप लोग, उन्होंने 9 बार बजट पेश किया था। और आप देखेंगे मोरारजी देसाई साहब ने वित्त मंत्री के तौर पर 10 बार सबसे ज्यादा बजट पेश किया था, तो ये भी याद रखिएगा। और ये जो हमारी अभी वर्तमान में वित्त मंत्री है ना निर्मला सीतारमन, ये इनका कौन सा 5वीं बार बजट पेश किया है इन्होंने, तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। ठीक है, ये क्वेश्चन छोटे-छोटे रहते हैं लेकिन इनसे क्या रहता है, क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। और देखेंगे आप लोग बजट तैयार करने से जुड़ी गोपनीयता की बात होती रहती है। चुनिंदा अधिकारी बजट दस्तावेज तैयार करते हैं और इस प्रक्रिया में कहते हैं कि इस्तेमाल होने वाले सभी कंप्यूटरों को दूसरे नेटवर्क, नेटवर्क से डीलिंक कर दिया जाता है ताकि यह लीक ना हो। और बजट पर काम कर रहा स्टाफ करीब 2 से 3 हफ्ते तक नॉर्थ ब्लॉक के दफ्तरों में ही रहता है, उनको बाहर जाने की, आने जाने की इजाज़त भी नहीं होती है। और यहाँ तक कहते हैं कि इनका आप देखिए किसी से मिल नहीं सकते हैं, किसी से कॉल भी नहीं कर सकते हैं, बात भी नहीं कर सकते हैं।
और बजट छपने से पहले आप लोग देखते हैं हलवा सेरेमनी होता है और बजट की छपाई की शुरुआत हर साल नॉर्थ ब्लॉक में हलवा सेरेमनी से होती है और वित्त मंत्रालय में एक बड़ी कड़ाही में हलवा बनाया जाता है और वित्त मंत्री और वित्त मंत्रालय के सभी अधिकारी इस कार्यक्रम में शामिल भी होते हैं और वहां मौजूद लोगों में हलवा बांटा जाता है। हालांकि इस बार कोविड महामारी थी तो आपने देखा होगा पिछली बार नहीं हो पाया था। और बजट पेश करने की तारीख में बदलाव भी हुआ है। आप सभी को मालूम होगा कि साल 2016 तक भारत में फरवरी के महीने के आखिरी दिन आम बजट पेश किया जाता था, लेकिन 2017 में वित्त मंत्री अरुण जेटली साहब ने फरवरी के पहले दिन यानी कि 1 फरवरी को बजट पेश किया था और उसके एक दिन पहले आप देखेंगे कि आपका आर्थिक सर्वेक्षण, इकोनॉमिक सर्वे आ जाता है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। वहीं अगर हम रेल बजट की बात करें तो 2017 से पहले रेल बजट अलग से पेश किया जाता था, लेकिन 2017 में इसे आम बजट के में मिला दिया गया, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। और इंदिरा गांधी पहली महिला वित्त मंत्री थी जिन्होंने बजट पेश किया था। उन्होंने वित्त मंत्री के तौर पर 1970 में बजट पेश किया था, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और सबसे लंबा भाषण आप लोगों को मालूम होगा कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के पास है, सबसे लंबा इन्होंने भाषण दिया था। यह बजट करीब 2 घंटे 40 मिनट का था, तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। ब्रीफ केस से बही खाता तक पहले वित्त मंत्री बजट दस्तावेज के ब्रीफ केस में लेकर आते थे, लेकिन निर्मला सीतारमन 2019 में एक फाइल में बजट के दस्तावेज लेकर आई थी और उस फाइल पर राष्ट्रीय प्रतीक छपा था और इससे वही खाता कहा जाता है। दरअसल बजट फ्रेंच शब्द से निकला हुआ है, ठीक है। और पेपरलेस बजट की बात करें, 2021 में आपने देखा होगा कि निर्मला सीतारमन ने एक टैबलेट से बजट भाषण पढ़ा था। हालांकि 2018 में यह परंपरा आंध्र प्रदेश और असम में शुरू हो गई थी, लेकिन केंद्र में टेक्नोलॉजी को अहमियत देते हुए 2021 में ही पेपरलेस बजट की शुरुआत हो गई थी। तो ये तो आप देखेंगे एक सामान्य जानकारी हो गई किसके बारे में, बजट के बारे में, ठीक है। और इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, हर साल पूछे जाते हैं, तो इनका आप लोग एक पेज उठाकर नोट्स भी बना सकते हैं जो मैंने बोला है। अब चलिए हम लोग बजट की बात करते हैं। जैसा कि आपको बता चुका हूं कि 100 संविधान के आर्टिकल 112 में आप लोगों को बजट की बात की गई है, यानी कि वार्षिक वित्तीय विवरण की बात की गई है। एक वित्तीय वर्ष में सरकार की अनुमानित प्राप्तियों और व्यय का विवरण जो चालू वर्ष 1 अप्रैल से शुरू होकर अगले 31 मार्च तक के लिए होता है। और समग्र रूप से बजट में निम्नलिखित बिंदुओं को शामिल किया जाता है। राजस्व और पूंजी प्राप्तियों का अनुमान, यानी कि आप देखेंगे कि पूंजी प्राप्तियां होती हैं, जो राजस्व प्राप्तियां होती हैं, उनकी बात हो रही है। फिर आप देखेंगे राजस्व बढ़ाने के तरीकों और साधन के बारे में बात की होती है। व्यय यानी कि खर्च का जो अनुमान है उसके बारे में बात होती है। पिछले वित्तीय वर्ष की वास्तविक प्राप्तियां और व्यय का विवरण तथा उस वर्ष में किसी भी कमी या अधिशेष का कारण की बात होती है। आने वाले वर्ष की आर्थिक और वित्तीय नीति अर्थात कराधान प्रस्ताव तथा नई योजनाओं परियोजनाओं की शुरुआत की बात होती है।
और संसद में बजट छह चरणों से गुजरता है। इन चरणों को आप लोग जरूर याद रखिएगा, स्टेज को हो सकता है प्रीलिम्स में आपसे पूछ ले। बजट की प्रस्तुति होती है, फिर आप देखते हैं आम चर्चा होती है, फिर आप देखें विभागीय समितियों द्वारा जांच होती है, फिर आप देखेंगे अनुदान मांगों पर मतदान होता है, फिर आप देखेंगे विनियोग विधेयक पारित करना होता है, फिर वित्त विधेयक पारित करना होता है। फिर से देख लीजिए छह स्टेज को। पहले बजट की प्रस्तुति होती है, फिर आम चर्चा होती है, फिर विभागीय समितियों द्वारा जांच होती है, फिर आप देखें अनुदान मांगों पर मतदान किया जाता है, फिर आप देखिए विनियोग विधेयक पारित करना होता है, फिर वित्त विधेयक पारित करना होता है। और वित्त मंत्रालय के अंतर्गत आर्थिक मामलों के विभाग का बजट प्रभाग बजट तैयार करने हेतु जिम्मेदार केंद्रीय निकाय है। स्वतंत्र भारत का पहला बजट उन्नीस सौ सैंतालीस में प्रस्तुत किया गया था। चलिए बजट 2023-24 के जो प्रमुख बिंदु हैं, जो महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, उन्हें एक एक करके अब देख लीजिएगा। केंद्रीय बजट 2023-24 के का मुख्य विषय समावेशी विकास पर ध्यान केंद्रित करना है, जो विशेष रूप से सबका साथ सबका विकास की अवधारणा को प्रोत्साहित करता है, जिसमें निम्नलिखित जिसमें शामिल है। ये आप देखते हैं कि हमारे जब से नई सरकार आई हुई है, ये तो सबका विकास सबका साथ कहती भी रहती है, आप लोगों को ये मालूम ही होगा। किसान, महिला, युवा, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, दिव्यांगजन और आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग हैं, इनको भी ध्यान में रखा जाता है। वंचितों को समग्र प्राथमिकता की, वंचितों को वरीयता भी दी जाती है। जम्मू कश्मीर, लद्दाख एवं पूर्वोत्तर क्षेत्र के केंद्र शासित प्रदेशों पर भी निरंतर ध्यान केंद्रित किया जा रहा है। यानी कि कहने का मतलब है कि आप देखिए जम्मू कश्मीर है, लद्दाख है, इस क्षेत्र की बात हो रही है, ठीक है, पूर्वोत्तर भारत, ये आप लोगों को देखने को मिलता है। ये तीन सौ सत्तर पैंतीस से हटा दिया गया जम्मू कश्मीर से 2019 में, और दो भागों में बांट दिया गया था, लद्दाख और जम्मू कश्मीर, दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं आपके, ठीक है। यह बजट 2019 में पहली बार अनावरण की, की गई द्विआयामी विकास रणनीति की रणनीति की तर्ज पर है और निजी क्षेत्र को प्रोत्साहन देकर रोजगार सृजित करना और विकास को आगे बढ़ाना। और आप सभी जानते हैं इस बात को और कहते भी रहते हैं आप लोग कि हर व्यक्ति को, हर बेरोजगार को सरकार रोजगार नहीं दे सकती है। इसी आप देखते हैं कि कोई जो निजी क्षेत्र होता है उसको आप देखते हैं कि सरकार की तरफ से मदद दी जाती है, ऋण उपलब्ध कराया जाता है और वो अपना काम धंधा शुरू करता है और फिर आप देखते हैं वो लोगों को रोजगार देता है। न्यूनतम सरकार अधिकतम शासन, पूर्ण पूंजीगत परिव्यय बढ़ाना और विनिवेश के माध्यम से अधिक राजस्व जुटाना ये भी शामिल है। बजट की मुख्य उपलब्धियों की देखें तो नए नई आयकर व्यवस्था में बदलाव, छूट की सीमा में और टैक्स स्लैब में, पूंजी निवेश परिव्यय में 33% की वृद्धि का प्रस्ताव किया गया है। इसे बढ़ाकर दस लाख दस लाख करोड़ रुपए पिछले एक दशक में सबसे अधिक किया गया है। सीमा शुल्क में परिवर्तन, मोबाइल फोन निर्माण, झींगा हेतु खाद्य आदि के लिए कुछ निविष्टियों के आयात में कमी और सिगरेट, सोने की वस्तुओं और यौगिक रबड़ आदि के आयात में वृद्धि की गई है। और Railway के लिए पूंजी परिव्यय को बढ़ाकर अब तक का सर्वाधिक 2.40 लाख करोड़ रुपए किया गया है।
देखिए, आयात का मतलब होता है हम लोग कुछ खरीद रहे हैं, निर्यात का मतलब होता है हम लोग कुछ बेच रहे हैं किसी को, ठीक है। चलिए इसमें भाग ए आप लोग देखेंगे तो अमृतकाल के लिए बजट का विजन क्या है। और अमृतकाल, भारत के वित्त मंत्री ने इसे अमृतकाल में पहला बजट कहा है। और अगर आप लोगों ने वित्त मंत्री साहिबा का भाषण सुना होगा तो उसमें उन्होंने इन बातों का उल्लेख भी किया है और मुझे लगता है कि आप लोगों को भाषण सुनना भी चाहिए उनका, ठीक है। अमृतकाल का विजन एक सशक्त और समावेशी अर्थव्यवस्था है जो एक मजबूत वित्तीय क्षेत्र के साथ प्रौद्योगिकी संचालित और ज्ञान आधारित है। और इस काल में, अमृतकाल में भारत को विकसित देशों की सूची में, गिनती में खड़ा करना भी उद्देश्य है। अमृतकाल के लिए विजन की अगर हम लोग बात करें तो इसमें आप देखेंगे युवा, क्या युवा वर्ग को, युवा वर्ग पर विशेष ध्यान देते हुए नागरिकों के लिए अवसर की बात हो रही है। दूसरा, रोजगार सृजन में वृद्धि, और तीसरा आप देखेंगे सुदृढ़ और स्थिर बेहद आर्थिक वातावरण की बात हो रही है। और आप लोगों को एक और बात मालूम होगी कि अभी हमारे देश में सबसे ज्यादा युवा जनसंख्या ही आप लोगों को देखने को मिलेगी, तो उस बात का भी ध्यान हमें रखना होता है। और बजट में इंडिया एट द रेट 100 तक पहुंचने से पहले चार परिवर्तनकारी अवसरों की पहचान की गई है। इसमें क्या क्या है? स्वयं स्वयं सहायता समूहों के माध्यम से महिलाओं का आर्थिक सशक्तिकरण करना है। और आप देखिए महिलाओं को हम नहीं छोड़ सकते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि आधी आबादी लगभग महिलाओं की है और उनका योगदान रहेगा तभी हमारा देश आगे बढ़ेगा। इसे एक परिवार के हिसाब से भी आप लोग देख सकते हैं। मान लीजिए एक परिवार है, उसमें आप देखते हैं कि अगर पुरुष ही करता धरता है, पैसा कमा रहा है, तो उस परिवार की स्थिति कमजोर हो सकती है। लेकिन आप देखिए अगर दोनों कमा धर रहे हैं तो आप देखते हैं स्वाभाविक सी बात है कि घर मजबूत होगा, और घर मजबूत होगा तो आप सभी जानते हैं कि देश मजबूत होगा, परिवार मजबूत मजबूत होगा। और दूसरी बात आप लोगों को यह भी मालूम है कि आज के समय में महिलाएं कमजोर नहीं है। अगर इस तरह की कोई मानसिकता बना के रखे हुए तो वो बेवकूफ है सबसे बड़ा, क्योंकि महिलाओं को, लड़कियों को जहां भी मौका मिल रहा है बहुत ही बेहतर तरीके से अपना कर्तव्य निभा पा रही हैं। पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान, पीएम विकास मिशन मोड में पर्यटन को बढ़ावा देना। पर्यटन आप सभी जानते हैं, पर्यटन क्षेत्र हमारा अर्थव्यवस्था में एक बड़ा योगदान भी देता है। हरित विकास की बात हो रही है। और फिर आप देखेंगे बजट 2023-24 की प्राथमिकताएं क्या हैं, तो इस सप्तर्षि सात प्राथमिकताएं, इसमें कौन कौन सी हैं, इन सात को आप लोग जरूर याद रखिएगा। समावेशी विकास, अंतिम छोर तक पहुंचना, यानी कि आप देखते हैं कि हमारे प्रधानमंत्री राजीव गांधी हों, अटल बिहारी वाजपेयी साहब हों, ये पहले भी कर, कहते रहे हैं कि ऊपर आप लोग कितनी भी योजनाएँ बना लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, अगर जमीनी स्तर पर वो लागू नहीं हो रही हैं तो उसका कोई मतलब नहीं है। अंतिम छोर पर बैठे व्यक्ति तक उसका लाभ नहीं मिल पा रहा है तो उस योजनाओं का कोई मतलब नहीं है। और इसीलिए आप देखते हैं कि पंचायतों को शक्तियाँ दी गई हैं कि आपका प्रधानमंत्री आपकी पंचायत में कुछ नहीं कर सकता है। शिक्षा व्यवस्था किस तरह की है, स्वास्थ्य व्यवस्था किस तरह की है, पंचायतों में आप देखें क्या परेशानियाँ हैं, उनका समाधान आपके यहाँ का सरपंच निकाल सकता है। और इसीलिए कहा जाता है कि अगर सरपंच ईमानदार हो, अपना कर्तव्य निभाना जानता हो, तो आप सोचिए कि पंचानवे परसेंट तक, नब्बे से पंचानवे परसेंट तक समस्याओं का खत्म किया जा सकता है। लेकिन हमारे देश के अधिकतर सरपंचों का हाल क्या है आप सभी जानते हैं। युवा शक्ति की बात हो रही है, अवसंरचना और निवेश की बात हो रही है, और अब देखेंगे कि क्षमता उभारना, हरित विकास की बात हो रही है, वित्तीय क्षेत्र की बात हो रही है। तो ये सप्त सप्तर्षि सात प्राथमिकताओं को जरूर आप लोग याद रखिएगा। इसमें सबसे पहले हम लोग बात करते हैं प्राथमिकता एक, जो है समावेशी विकास। तो ग्रामीण घरों को 9 करोड़ पेयजल कनेक्शन दे, देने की बात हो रही है। और अभी भी आप देखिए भारत में बहुत सारे ग्रामीण अगर क्षेत्र में आप जाएँगे तो लोग गंदा पानी पीने के लिए मजबूर हैं, पानी की व्यवस्था नहीं है। तो उन्हें आप देखते होंगे कि जो कनेक्शन, जल कनेक्शन की बात हो रही है ना, उसी की बात हो रही है। पीएम किसान के तहत, किसान के तहत 11.4 करोड़ से अधिक किसानों के लिए 2.2 लाख करोड़ का नकदी भेजने की बात हो रही है किसानों के लिए। पीएमएसबीवाई और पीएमजेजेवाई के तहत 44.6 करोड़ व्यक्तियों के लिए बीमा कवर की बात हो रही है। और एसबीएम के तहत 11.7 करोड़ पारिवारिक शौचालय बनाए गए हैं। ये उपलब्धियाँ हैं समावेशी क्षेत्र में। और 47.8 करोड़ पीएम जनधन बैंक खाते खोले गए हैं। और ये योजनाएँ हैं ना, इनके बारे में भी आप लोग एक सामान्य जानकारी रखिएगा। इन योजनाओं से बहुत सारे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। उज्ज्वला योजना महिलाओं को एलपीजी कनेक्शन देने के लिए आई थी ना, तो उसी की बात हो रही है। 9.6 करोड़ एलपीजी कनेक्शन दिए गए हैं महिलाओं को। 102 करोड़ व्यक्तियों के लिए 220 करोड़ कोविड टीके, कोरोना महामारी आई हुई थी तो आपने देखा है कोरोना वैक्सीन आप लोगों ने भी लगवाई होगी, तो उसी की बात हो रही है। फिर आप देखेंगे कृषि की अगर हम लोग बात करें तो डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचना, ओपन सोर्स, ओपन स्टैंडर्ड और इंटर ऑपरेबल पब्लिक बेनिफिट के तौर पर कृषि के लिए डिजिटल सार्वजनिक सार्वजनिक अवसंरचना विकसित की जाएगी और जिसके निम्नलिखित परिणाम होंगे: समावेशी किसान केंद्रित समाधान, फसल योजना, स्वास्थ्य के लिए प्रासंगिक सूचनाएँ, सूचना सेवाएँ, कृषि इनपुट ऋण और बीमा तक बेहतर पहुँच, कृषि प्रौद्योगिकी उद्योग और स्टार्टअप्स का विकास सम-, समर्थन। और आपको मालूम होगा कि कोरोना महामारी में सब कुछ ठप पड़ चुका था। अगर किसी ने हमारी लाज बचाई हुई थी तो वो हमारा कृषि क्षेत्र ही था, हमारे किसान भाई ही थे, ठीक है।
और कृषि स्टार्टअप के लिए वित्त पोषण, यानी कि पैसे के लिए भी तो जरूरत पड़ेगी कृषि क्षेत्र में। तो ग्रामीण क्षेत्रों में युवा उद्यमियों द्वारा कृषि स्टार्टअप को प्रोत्साहित करने के लिए कृषि त्वरक कोष की स्थापना करने की बात हो रही है। और कृषि ऋण, पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन पर ध्यान देने के लिए साथ कृषि ऋण लक्ष्य को बढ़ाकर 20 लाख करोड़ रुपए किया जाएगा। और आप देखिए कि किसान जो सक्सेस हैं और जो आप देखते हैं कि मजबूत हैं आर्थिक स्थिति से, उनकी अगर आप लोग स्थिति को आकलन करेंगे ना तो वो आप देखते हैं केवल खेती पर ही निर्भर नहीं रहते। कभी बार आप देखते हैं कि फसल बर्बाद हो जाती है तो वो क्या करते हैं कि आप देखेंगे फसल भी लगाए हुए हैं और पशु पक्षी, पशु भी पाल लेते हैं, पशुपालन भी कर लेते हैं, मुर्गी पालन कर लेते हैं, डेयरी से जुड़ जाते हैं, मत्स्य पालन से कर लेते हैं कि कोई एक क्षेत्र में अगर नुकसान हो रहा है तो दूसरा क्षेत्र तो उनके लिए मजबूत, मजबूती से खड़ा रहेगा ना। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। मछुआरों, मछली विक्रेताओं, एमएसएमई के लिए छह सौ, छह हजार करोड़ रुपए के लक्षित निवेश के साथ पीएम मत्स्य संपदा योजना की एक नई उपयोजना शुरू की जाएगी। बागबानी आत्मनिर्भर स्वच्छ पादप कार्यक्रम का शुभारंभ 2200 करोड़ रुपए के प्रारंभिक परिव्यय के साथ उच्च गुणवत्ता वाली बागवानी फसलों, फसल हेतु रोग मुक्त और गुणवत्तापूर्ण पौधे, पौध सामग्री की उपलब्धता बढ़ाने के उद्देश्य से किया जाएगा। और कदन भारत को श्री अन्न पोषक अनाज कदन हेतु एक वैश्विक केंद्र बनाने के लिए भारतीय कदन अनुसंधान संस्थान हैदराबाद को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सर्वोत्तम प्रथाओं, अनुसंधान एवं प्रौद्योगिकियों को साझा करने हेतु उत्कृष्ट उत्कृष्टता केंद्र के रूप में समर्थन दिया जाएगा। और कृषि सहकारी समितियां सहकार से समृद्धि के दृष्टिकोण को पूरा करने के लिए सरकार अगले पांच वर्षों में विकेंद्रीकृत भंडारण क्षमता स्थापित करने और कवर ना किए गए गांवों में कई सहकारी समितियों की स्थापना करने की योजना भी बना रही है। ये बजट आप लोगों को जरूर याद रखना है, इन्हीं का नोट्स भी आप लोग देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। शिक्षा और कौशल के लिए बात करें तो शिक्षा और कौशल के लिए आप देखेंगे जिला शिक्षा और प्रशिक्षण संस्थानों के जरिए शिक्षक प्रशिक्षण का पुनरुद्धार किया जाएगा। ये आप लोगों को भी मालूम होगा। अभी गांव की तरफ आप लोग जाकर देखिए सरकारी स्कूलों की क्या स्थिति है। टीचर साहब को, शिक्षक को खुद कुछ नहीं आता है, वो बच्चों की जिंदगी खराब करता है, तो अब उन्हें प्रशिक्षण दिया जाएगा, ये भी कहा जा रहा है। और बच्चों और किशोरों के लिए राष्ट्रीय डिजिटल पुस्तकालय की स्थापना की बात की जा रही है। पंचायत और वार्ड स्तरों पर पुस्तकालय खोलने के लिए राज्यों को प्रोत्साहन, प्रोत्साहित करने की भी बात हो रही है, तो अच्छी बात है। और स्वास्थ्य की बात करें तो 2014 से स्थापित मौजूदा एक सौ सत्तावन चिकित्सा महाविद्यालयों के साथ एक साथ ही एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज खोले जाएंगे।
दो तक सिकल सेल एनीमिया के उन्मूलन हेतु एक कार्यक्रम शुरू किया जाएगा, जिसमें शामिल होगा जागरूकता बढ़ाना, प्रभावित आदिवासी क्षेत्र में सात करोड़ लोगों जीरो से चालीस वर्ष की आयु की यूनिवर्सल स्क्रीनिंग करना, केंद्र और राज्यों के सहयोगात्मक प्रयासों के माध्यम से परामर्श करना। और सबसे अच्छी बात रहती है जागरूकता बढ़ाना। कोई भी अगर बीमारी आ रही है, कोई भी काम करना है, उसमें सफलता हासिल करना है, तो लोगों को जागरूक करना जरूरी है। स्वच्छ भारत की बात कर लीजिए, काफी हद तक उसमें सफलता मिल चुकी है हमें। और अगर आप लोग सरकार को केवल उसका योगदान दे दें, श्रेय दे दें, तो मैं उसके पक्ष में नहीं हूं। मैं मानता हूं कि आप देखेंगे अगर उसमें सफलता पाई हुई है तो आप हम सब जागरूक हुए, लोगों ने अपनी जिम्मेदारियां, अपने कर्तव्य समझे, तब जाकर हमें उसमें सफलता मिली है। ठीक है, फिर आप देखेंगे कि सबका साथ सबका विकास, समावेशी विकास, तो स्वास्थ्य में आप देखेंगे एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज स्थापित करने की बात हो रही है, सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन शुरू करने की बात हो रही है, फार्मास्यूटिकल विकास अनुसंधान को बढ़ावा देने हेतु नया कार्यक्रम शुरू करने की बात हो रही है, आई सी एम आर की चुनिंदा प्रयोगशालाओं में सुविधाओं के जरिए सरकारी और निजी संयुक्त चिकित्सा अनुसंधान को प्रोत्साहन करने की बात हो रही है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे प्राथमिकता दूसरी आ जाती है, अंतिम छोर तक पहुंचा पहुंचना। तो नया आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम, आकांक्षी जिला कार्यक्रम की बात आप लोगों ने सुनी होगी और इसमें काफी हद तक सफलता भी मिली है। तो आकांक्षी जिला कार्यक्रम की सफलता के आधार पर आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम हाल ही में पाँच सौ ब्लॉकों को कवर करते हुए शुरू किया गया था। और इसमें आप देखेंगे इसका उद्देश्य स्वास्थ्य, पोषण, शिक्षा, कृषि, जल संसाधन, वित्तीय समावेशन, कौशल विकास और बुनियादी ढांचे जैसे कई क्षेत्रों के प्रदर्शन में सुधार करना है। और प्रधानमंत्री कमजोर जनजातीय समूहों विकास मिशन, विशेष रूप से कमजोर जो जनजातीय समूह हैं कि सामाजिक आर्थिक स्थितियों में सुधार हेतु प्रधानमंत्री ने पीवीटीजी विकास मिशन शुरू किया है, किया जाएगा। और इससे पीवीटीजी परिवारों और बस्तियों को सुरक्षित आवास, स्वच्छ पेयजल और स्वच्छता, शिक्षा, स्वास्थ्य एवं पोषण, सड़क तथा दूरसंचार कनेक्टिविटी, स्थायी आजीविका के अवसरों तक बेहतर पहुंच जैसी बुनियादी सुविधाओं का लाभ उठाने में मदद मिलेगी। अनुसूचित जनजातियों के लिए विकास कार्य योजना के तहत अगले तीन वर्षों में मिशन को लागू करने के लिए पंद्रह हजार करोड़, कितना? पंद्रह हजार करोड़ रुपए की राशि उपलब्ध कराई जाएगी। केंद्र तीन दशमलव पांच लाख आदिवासी छात्रों की सेवा करने वाले सात सौ चालीस एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालयों के लिए अड़तीस हजार आठ सौ शिक्षकों और सहायक कर्मचारियों की भर्ती भी करेगा, रोजगार भी मिलेगा। और देखिए कई विकसित देश आप लोग देखेंगे जहां शिक्षा व्यवस्था और स्वास्थ्य व्यवस्था बिल्कुल फ्री फ्री रहती है। और मुझे लगता है कि अगर हमारे भारत में भी इस तरह की हो जाए कि जिसे जो पढ़ाई करनी है, क्योंकि आप देखिए सबसे महंगी हमारे देश में पढ़ाई है और मतलब पढ़ाई लिखाई है और स्वास्थ्य व्यवस्था है, तो बहुत आगे हम लोग पहुंच सकते हैं, इसमें कोई दोहराए नहीं होना चाहिए। ठीक है, अंतिम छोर तक पहुंचना, तो इसमें आप देखेंगे प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री पीवीटीजी विकास मिशन शुरू करना, करने की बात हो रही है। कर्नाटक की सूखा संभावित क्षेत्र में धारा, धारणीय सूक्ष्म सिंचाई हेतु वित्तीय सहायता की बात हो रही है। 740 एकलव्य आदर्श आवासीय स्कूल के लिए अधिकाधिक शिक्षकों की भर्ती करने की बात हो रही है। प्राचीन पांडुलिपियों के डिजिटलीकरण के लिए भारत की श्री की स्थापना की बात हो रही है। और सूखा क्षेत्र के लिए जल की बात करें तो कर्नाटक के सूखाग्रस्त मध्य क्षेत्र में ऊपरी भद्रा परियोजना को स्थायी सूक्ष्म सिंचाई प्रदान करने और पीने के पानी के लिए भूमिगत वाटर टैंकों को भरने हेतु तिरपन यानी कि 5300 करोड़ रुपए की केंद्रीय सहायता दी जाएगी, ये कहा जा रहा है। और अन्य पहल में देखें तो प्रधानमंत्री आवास योजना के परिव्यय को छियासठ परसेंट बढ़ाकर उन्यासी हजार करोड़ रुपए से अधिक किया जा रहा है। तो ये भी याद रखें, पहले चरण में एक लाख प्राचीन शिलालेखों के डिजिटलीकरण के साथ एक डिजिटल एपिग्राफी संग्रहालय में भारत साझा शिलालेख भारत श्री स्थापित किया जाएगा, ये भी बात हो रही है। फिर आप देखेंगे प्राथमिकता तीन, इसमें आप देखेंगे अवसंरचना और निवेश की बात हो रही है। और अवसंरचना हेतु पूंजीगत व्यय में वृद्धि की अगर हम बात करें तो पूंजी निवेश परिव्यय लगातार तीसरे वर्ष बढ़ा है, जो 33 परसेंट बढ़कर 10 लाख करोड़ रुपए हो गया है और जिससे यह सकल घरेलू उत्पाद का 3.3 परसेंट हो गया है। और प्रभावी पूंजीगत व्यय का बजट 13.7 लाख करोड़ रुपए है, जो सकल घरेलू उत्पाद का 4.5 परसेंट है। पूंजीगत निवेश हेतु राज्य सरकारों को सहायता, सरकार ने अवसंरचना में निवेश को बढ़ावा देने और उन्हें पूरक नीतिगत कार्यों के लिए प्रोत्साहित करने हेतु राज्य सरकारों को 50 वर्ष के मुफ्त ब्याज मुक्त ऋण को एक और वर्ष के लिए जारी रखने का फैसला किया है और इसके लिए बढ़ा हुआ परिव्यय 1.3 लाख करोड़ रुपए होगा। पूंजीगत व्यय का कहने का मतलब ये होता है कि आप विद्यालय बना रहे हैं, आप कॉलेज बना रहे हैं, आप अस्पताल बना रहे हैं, तो उन्हें आप लोग पूंजी गए पूंजीगत खर्च में जोड़ते हैं, ठीक है, उसमें जो पैसा खर्च होता है। और राजस्व व्यय में राजस्व खर्च क्या होता है, इसमें आप देखेंगे जैसे आप लोग वेतन दे रहे हैं, आप मजदूरी दे रहे हैं या सब्सिडी दे रहे हैं, आप देखते हो गैस सिलेंडर पर जो सब्सिडी मिलती थी ना, उसी तरह की बात हो रही है। इससे हमें कुछ मिल नहीं रहा है वापसी, डायरेक्ट कुछ नहीं मिलने वाला है, ठीक है। Railway की बात करें तो Railway के लिए दो दशमलव चालीस लाख करोड़ रुपए का पूंजी परिव्यय प्रदान किया गया है और यह अब तक का सबसे अधिक परिव्यय है, जो वर्ष 2013-14 में किए गए परिव्यय का लगभग 9 गुना अधिक है। तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। और विमानन क्षेत्र में देखें तो क्षेत्रीय हवाई संपर्क में सुधार हेतु 50 अतिरिक्त हवाई अड्डे, heliport heliport, water air, air aerodrome ड्रोम और उन्नत लैंडिंग ग्राउंडिंग को पुनर्विकसित किया जाएगा। अन्य परिवहन परियोजनाओं में आप देखें तो निजी स्रोतों से पंद्रह हजार करोड़ रुपए सहित पचहत्तर हजार करोड़ रुपए के निवेश के साथ बंदरगाहों, कोयला, इस्पात, उर्वरक और खाद्यान्न उद्योगों के लिए अंतिम छोर तक पहुंच हेतु सौ महत्वपूर्ण परिवहन बुनियादी ढांचा परियोजनाओं की पहचान की गई है। प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्र के लिए ऋण की उपलब्धता हेतु एक शहरी अवसंरचना विकास निधि की स्थापना की जाएगी। और इसमें आप देखेंगे शहरी अवसंरचना विकास निधि का प्रबंधन राष्ट्रीय आवास Bank द्वारा किया जाएगा। टीयर टू और टीयर थ्री शहरों में शहरी बुनियादी ढांचा तैयार करने के लिए सार्वजनिक एजेंसियों द्वारा इसका उपयोग किया जाएगा। और इस उद्देश्य के लिए वार्षिक आधार पर आप देखेंगे दस हजार करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे, यानी कि पैसा दिया जाएगा। अवसंरचना और निवेश में अगर आप लोग देखें तो अवसंरचना और उत्पादक क्षमता में निवेश बढ़ाने के लिए प्रोत्साहन की बात हो रही है, विकास और वृद्धि की बात हो रही है। पूंजीगत निवेश परिव्यय को तैंतीस दशमलव चार परसेंट बढ़ाकर दस लाख करोड़ रुपए करने की बात हो रही है। अवसंरचना निवेश को प्रोत्साहित करने के लिए राज्य सरकारों को पचास वर्ष तक ब्याज रहित ऋण की देने की बात हो रही है, जो आपको बताया है। Railway के लिए दो दशमलव चार लाख करोड़ का अब तक का उच्चतम पूंजीगत परिव्यय की बात हो रही है। पत्तनों, कोयला, इस्पात, उर्वरक क्षेत्र के लिए एंड टू एंड कनेक्टिविटी हेतु निर्दिष्ट सौ परिवहन परियोजनाओं की बात हो रही है। ये आप देखें यू I D F की स्थापना द्वारा सीडी श्रेणी एक, दो और श्रेणी तीन शहरों में शहरी अवसंरचना के सृजन की बात भी हो रही है। फिर आप देखेंगे कि प्राथमिकता आती है आपकी चार, इसमें क्षमता को उजागर करने की बात हो रही है। इसमें आप देखेंगे अनुपालन को कम करना और जन विकास जन विश्वास विधेयक। कंपनी अधिनियम 2013 में किए गए संशोधन के तहत व्यापार सुगमता को बढ़ाने के लिए उनतालीस हजार, कितना? उनतालीस हजार से अधिक अनुपालन कम किए गए और चौंतीस सौ से अधिक कानूनी प्रावधानों को गैर आपराधिक किया गया है। और विश्वास पर आधारित शासन को आगे बढ़ाने के लिए सरकार ने बयालीस केंद्रीय अधिनियमों में संशोधन के लिए जन विश्वास विधेयक भी पेश किया है। और विधेयक का मतलब क्या होता है? जब आप देखते हैं कि राज्यसभा लोकसभा में कोई प्रस्ताव पास होता है तो उसे आप लोग विधेयक कहते हैं। और जैसे ही राज्यसभा लोकसभा से पारित होता है, राष्ट्रपति साहब की सहमति मिलती है, वो आपका कानून बन जाता है। एक आजकल आप लोग देख रहे हैं कि एआई भी काफी चर्चा में है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात हो रही है, यानी कि कहा जा रहा है कि मानव जैसा सोचेगा, हमारे दिमाग जैसा काम करेगा। Make AI in India and make AI work for India की विजन को साकार करने के लिए शीर्ष शैक्षणिक संस्थानों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए तीन उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किए जाएंगे। कृषि, स्वास्थ्य और स्थायी शहरों में अनुसंधान, अत्याधुनिक अनुप्रयोगों को विकसित करने और बेहतर समाधान पेश करने में अग्रणी उद्योगों के अभिकर्ता महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। राष्ट्रीय डेटा शासन नीति की बात हो रही है। राष्ट्र स्टार्टअप्स और शिक्षाविदों द्वारा नवाचार और अनुसंधान की सुविधा के लिए एक राष्ट्रीय डेटा शासन निधि लाई जाएगी, जो अज्ञात डेटा तक पहुंच को सक्षम करेगी।
और डेटा शेयरिंग के लिए डिजी लॉकर की बात हो रही है। विभिन्न प्राधिकरणों और नियामकों और बैंकों और अन्य व्यावसायिक संस्थाओं के साथ जब भी आवश्यक हो दस्तावेज को ऑनलाइन सुरक्षित रूप से संग्रहित करने और साझा करने के लिए एमएसएमई बड़े व्यवसाय और धर्मार्थ ट्रस्टों द्वारा उपयोग के लिए एक डिजी लॉकर स्थापित किया जाएगा। विवादों के समाधान की बात हो रही है। विवाद से विश्वास, एमएसएमई के लिए कम कठोर अनुबंध निष्पादन, कोविड अवधि के दौरान प्रभावित एमएसएमई के रूप को राहत के रूप में प्रदान किया प्रदान किया जाएगा। और सरकार को सरकारी उपक्रमों को संवेदनात्मक विवादों की तेजी से निपटान को सक्षम करने वाली आसान और मानकीकृत मानकीकृत निपटान योजना होगी। ई न्यायालय, न्याय के प्रभावी प्रशासन के लिए ई न्यायालय का तीसरा चरण शुरू किया जाएगा, ये भी बात हो रही है। फाइव जी प्रौद्योगिकी की बा, बात भी हो रही है। आप देख रहे हैं कि पहले one G, two G, three G, four G, five G, कई देश में सिक्स जी की बात हो रही है, ये मोबाइल जनरेशन की बात हो रही है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इसमें आप देखें इंजीनियरिंग संस्थानों में फाइव जी सेवाओं का उपयोग कर अनुप्रयोगों को विकसित करने के लिए सौ प्रयोगशालाएं स्थापित की जाएंगी ताकि अवसरों, व्यापार मॉडल और रोजगार की संभावनाओं की एक नई श्रृंखला को साकार किया जा सके। प्रयोगशाला में स्मार्ट क्लासरूम, सटीक खेती, इंटेलिजेंस ट्रांसपोर्ट सिस्टम और हेल्थ केयर ऐप जैसे एप्लीकेशन की सुविधा भी होगी। फिर आप देखेंगे प्राथमिकता पांच, इसमें हरित विकास की बात हो रही है। और हरित विकास में आप लोग अगर देखें तो सम, हरित ऋण कार्यक्रम, इसमें सम, संभरणीय कार्यों को प्रोत्साहन करने के लिए ईपीए के तहत अधिसूचित किया जाना। पीएम प्रमाण की शुरुआत, राज्यों संघ राज्य क्षेत्रों को वैकल्पिक उर्वरकों के प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए प्रोत्साहन मिलेगा। और इसमें आप देखेंगे संवरणीय पारितंत्र विकास, तटरेखा के साथ साथ मैंग्रोव पौधा पौधारोपण के लिए मिष्टी की शुरुआत करना, आर्द्रभूमियों के इष्टतम उपयोग के लिए अमृत धरोहर का कार्यक्रम की बात हो रही है। और फिर आप देखेंगे इसमें कि 500 नए अवशिष्ट धन संयंत्र की बात हो रही है। चक्रीय अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए गोवर्धन स्कीम के तहत स्थापित किए जाने की बात हो रही है। और अन्य पहलुओं में देखेंगे तो किसानों को प्राकृतिक प्राकृतिक कृषि अपनाने में सहयोग देने के लिए दस हजार बायो इनपुट संसाधन केंद्रों की स्थापना की बात हो रही है। बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणालियों को बढ़ावा देने की बात हो रही है। ऊर्जा दक्ष परिवहन के लिए तटीय नौवहन को बढ़ावा देने की बात हो रही है। पुराने प्रदूषणकारी वाहनों को बदलने के लिए निधियों के आवंटन की भी बात हो रही है इसमें, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगर आप लोग राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन में देखेंगे तो राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन के लिए उन्नीस हजार कितना उन्नीस हजार सात सौ करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं ताकि अर्थव्यवस्था को कम कार्बन तीव्रता में परिवर्तित करने, जीवाश्म ईंधन के आयात पर निर्भरता को कम करने तथा देश को इसे उभरते हुए क्षेत्र में प्रौद्योगिकी और बाजार का नेतृत्व करने के लिए तैयार किया जाए। और लक्ष्य 2030 तक पांच एमएमटी के वार्षिक उत्पादन तक पहुंचने का लक्ष्य है। और हाइड्रोजन को आप लोग सभी जानते हैं कि पर्यावरण के हिसाब से माना जाता है, अच्छा माना जाता है। और दूसरी बात आप लोग ये भी मालूम होगा कि हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहते हैं आप लोग। एक आप लोग देख रहे हैं कि गोवर्धन योजना की बात हो रही है। चक्रीय अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए उद्देश्य से गोवर्धन गिलवाइना galvanising organic bio agro resources धन नामक योजना के तहत दस हजार करोड़ रुपए की कुल निवेश के साथ 500 नए अवशिष्ट से आमदनी संयंत्र स्थापित किए जाएंगे और प्राकृतिक और बायोगैस का विपणन कर रहे सभी संगठनों के लिए पाँच प्रतिशत का कंप्रेस्ड बायोमास बायोगैस अधिशेष भी लाया लाया जाएगा। भारतीय प्राकृतिक खेती जैव इनपुट संसाधन केंद्र, तो सरकार अगले तीन वर्षों में एक करोड़ किसानों को प्राकृतिक खेती अपनाने के लिए प्रोत्साहित कर प्रोत्साहित करके उनकी सहायता करेगी और इसके लिए राष्ट्रीय स्तर पर वितरित सूक्ष्म उर्वरक एवं कीटनाशक विनिर्माण नेटवर्क तैयार करते हुए आप देखेंगे कितना दस हजार बायो इनपुट संसाधन केंद्र स्थापित किए जाएंगे। और हरित ऊर्जा में में अन्य निवेश, तो ऊर्जा संक्रमण और शुद्ध शून्य उद्देश्यों तथा ऊर्जा सुरक्षा पेट्रोलियम प्राकृतिक गैस मंत्रालय की दिशा में प्राथमिकता वाली पूंजी के निवेश के लिए पैंतीस हजार करोड़ रुपए देने की बात हो रही है। चार हजार मेगावाट की क्षमता वाली बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणालियों को व्यवहार्यता अंतराल वित्त पोषण के साथ समर, समर्थित किया जाएगा। और लद्दाख से तेरह गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा की निकासी और ग्रिड एकीकरण हेतु अंतर्राज्यीय पारेषण प्रणाली के लिए बीस हजार सात सौ करोड़ रुपए की बात हो रही। केंद्रीय सहायता इसमें आप देखेंगे आठ हजार तीन सौ करोड़ करोड़ रुपए होगी। इसमें आप देखेंगे पांच छठवीं प्राथमिकता है युवा शक्ति और युवा देश है और जी ट्वेंटी आप देख रहे हैं कि हमारी अध्यक्षता भी हम लोग कर रहे हैं और लोगो भी इसका दिखाई दे रहा होगा आपको। तो वैसे जी ट्वेंटी के बारे में बात करें तो आप देखते हैं कि ग्रुप ऑफ ट्वेंटी के नाम से भी आप लोग जानते हैं इसमें। और इसकी स्थापना 26 सितंबर 1999 में हुई थी। और इसका उद्देश्य की अगर आप लोग बात करें ना तो वैश्विक अर्थव्यवस्था में प्रमुख मुद्दों पर चर्चा करने के लिए व्यवस्थित रूप से महत्वपूर्ण औद्योगिक और विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को एक साथ लाना है। और 20 सदस्य में अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, फ्रांस, जर्मनी, भारत, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, टर्की, यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका, यूरोपीय संघ आपको देखने को मिलेगा। और इस तरह के जो संगठन है इनके बारे में जरूर याद रखिएगा, इनसे आपकी परीक्षाओं में हर साल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसमें कोई दोहराए नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और युवा शक्ति, अमृत पीढ़ी का सशक्तिकरण की बात हो रही है। और केंद्रीय बजट 2023-24 में प्रधानमंत्री कौशल कौशल विकास योजना 4.0, ऑन जॉब प्रशिक्षण उद्योग साझेदारी, नए युग के पाठ्यक्रम जैसे coding, AI, robotics, mechatronics, three D painting, drone आदि की बात हो रही है। स्किल इंडिया डिजिटल प्लेटफॉर्म, मांग आधारित औपचारिक कौशल वर्धन सक्षम करने करने एमएसएमई सहित नियोक्ताओं के साथ जोड़ने, उद्यमिता योजनाओं की सुलभता सुगम करने के लिए डिजिटल तंत्र का विस्तार किया जाएगा। ये भी आप लोग देखेंगे कहा जा रहा है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। और इसमें आप देखेंगे युवा शक्ति अमृत पीढ़ी सशक्तिकरण की बात हो रही है। राष्ट्रीय प्रशिक्षुता प्रोत्साहन योजना तीन सालों में आप देखेंगे सैंतालीस लाख युवाओं को स्टाइपेंड दिया जाएगा। पर्यटन को बढ़ावा देने की बात हो रही है। पचास चुने हुए पर्यटन स्थलों को घरेलू और विदेशी पर्यटकों के लिए संपूर्ण पैकेज के रूप में विकसित किया जाएगा। और राज्यों की राजधानी में यूनिटी मॉल की स्थापना की बात हो रही है। एक जिला एक उत्पाद, जीआई उत्पाद और अन्य हस्तशिल्प उत्पादों की बिक्री को बढ़ावा देने की बात हो रही है। और इसमें आप देखेंगे एमएसएमई के लिए क्रेडिट गारंटी, तो दो वर्ष 2022 में एमएसएमई के लिए क्रेडिट गारंटी योजना को नया प्रारूप दिया गया था और यह 1 अप्रैल 2023 से 9000 करोड़ रुपए की राशि के निवेश के माध्यम से प्रभावी होगी। इसके अतिरिक्त 2 लाख करोड़ रुपए के संपार्श्विक मुक्त गारंटी के ऋण की अनुमति मिलेगी। क्रेडिट क्रेडिट की लागत लगभग एक परसेंट कम की हो जाएगी और इससे 2 लाख करोड़ रुपए का अतिरिक्त संपार्श्विक मुक्त गारंटी कृत ऋण प्रदान किया जा सकेगा और क्रेडिट की लागत लगभग एक परसेंट कम हो जाएगी। वित्तीय सूचना रजिस्ट्री की बात करें तो वित्तीय और सहायक सूचनाओं के केंद्रीय भंडार के रूप में काम करने के लिए एक राष्ट्रीय वित्तीय सूचना रजिस्ट्री की स्थापना की जाएगी। यह ऋण के कुशल प्रवाह की सुविधा प्रदान करेगा जो वित्तीय समावेशन और वित्तीय स्थिरता को बढ़ावा देगा। एक नया विधायी ढांचा जिसे आरबीआई के परामर्श से तैयार किया जाएगा, इस क्रेडिट सार्वजनिक बुनियादी ढांचे को नियंत्रित करेगा। और आरबीआई आप सभी जानते हैं हमारी केंद्रीय Bank है, बैंकों का Bank भी कहते हैं आप लोग इसे। एक अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना हुई थी। मुंबई में हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। लघु बचत योजनाओं, तो इसमें आप देखेंगे आजादी का अमृत महोत्सव मनाने हेतु एक बार नई लघु बचत योजना महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र को मार्च 2025 तक दो साल की अवधि के लिए उपलब्ध कराया जाएगा। यह आंशिक निकासी विकल्प के साथ महिलाओं या लड़कियों 7.5 परसेंट की निश्चित ब्याज दर के नाम पर 2 लाख रुपए तक की जमा सुविधा प्रदान करेगा। वरिष्ठ नागरिक बचत योजना के लिए अधिकतम जमा सीमा 15 लाख रुपए से बढ़ाकर 30 लाख रुपए की जाने की बात हो रही है। मासिक आय खाता योजना के लिए अधिकतम जमा सीमा 4.5 लाख रुपए से बढ़ाकर 9 लाख रुपए एकल खाते के लिए और 9 लाख रुपए से बढ़ाकर 15 लाख रुपए संयुक्त खाते के लिए की जाएगी। और वित्तीय क्षेत्र के बारे में हम लोग बात करें अगर, तो इसमें आप देखेंगे राष्ट्रीय वित्तीय सूचना रजिस्ट्री की स्थापना की, जो हम बता चुके हैं। ऋण देने में दक्षता लाना, वित्तीय समावेशन और वित्तीय स्थिरता को बढ़ावा देना। केंद्रीय डाटा संसाधन केंद्र की स्थापना, कंपनी अधिनियम के तहत प्रशासनिक कार्य के निष्पादन में तेजी आएगी। महिला सम्मान सम्मान बचत पत्र महिलाओं के लिए दो लाख तक, दो लाख तक की राशि जमा करने की सुविधा के साथ दो वर्ष की अवधि के लिए एक बारगी नई लघु बचत योजना की बात हो रही है। वरिष्ठ नागरिकों के लिए लाभ की बात हो रही है। वरिष्ठ नागरिक बचत योजना के लिए अधिकतम जमा राशि को पंद्रह लाख से बढ़ाकर तीस लाख रुपए कर दिया गया है। और इसमें एमएसएमई के लिए ऋण गारंटी स्कीम की बात हो रही है। दो लाख करोड़ का अतिरिक्त संपार्श्विक मुक्त गारंटी युक्त ऋण प्रदान के लिए संवर्धित स्कीम के तहत कॉर्पस निधि का विस्तार की बात हो रही है। अन्य पहलों में आप देखेंगे G I F T I F S C में व्यवसाय व्यवसायिक क्रियाकलापों को बढ़ावा देने के लिए पहलों की बात हो रही है। प्रतिभूति बाजारों में शैक्षणिक प्रमाण पत्र देकर और अधिक प्रशिक्षित व्यवसायियों को तैयार करने की बात हो रही है। और राजकोषीय प्रबंधन की स्थिति की अगर आप देखें तो पूंजीगत व्यय हेतु धन का उपयोग। वित्त मंत्री ने कहा है कि सभी राज्यों को वर्ष 2023-24 के अंत तक पूंजीगत व्यय के लिए अपने 50 वर्षीय ऋण को का उपयोग करना चाहिए और इसमें से अधिकांश राज्यों के विवेक पर निर्भर होगा। हालाँकि विशिष्ट उद्देश्यों के लिए नामित राज्यों हेतु आप देखेंगे एक हिस्सा सशर्त होगा, जैसे पुराने सरकारी वाहनों को बदलना, सरकारी नियोजन में सुधार और शहरी स्थानीय निकायों को नगर पालिका बॉन्ड प्राप्त करने हेतु पात्र बनाना और पुलिस अधिकारियों हेतु आवास का निर्माण, एकीकृत मॉल का निर्माण, बच्चों और किशोरों हेतु पुस्तकालयों और डिजिटल बुनियादी ढांचे का निर्माण करना, केंद्रीय योजनाओं की पूंजीगत व्यय में योगदान करना की बात हो रही है। राज्यों को राजकोषीय घाटे की अनुमति, राज्यों को अपने सकल सकल राज्य घरेलू उत्पाद का तीन दशमलव पांच परसेंट घाटा रखने की अनुमति दी गई है। इस राशि का जीरो दशमलव पांच प्रतिशत विशेष रूप से विद्युत क्षेत्र के सुधारों के लिए निर्धारित किया गया है। संशोधित अनुमान की बात करें तो 2022-23 के कुल प्राप्तियाँ उधार को छोड़कर, यानी कि उधार लेकर नहीं, तो 24.3 लाख करोड़ रुपए की बात हो रही है। शुद्ध कर प्राप्ति आप देखें तो 20.9 लाख करोड़ रुपए की बात हो रही है। कुल व्यय में देखें तो 41.9 लाख करोड़ रुपए की बात हो रही है। पूंजीगत व्यय में आप देखेंगे तो 7.3 लाख करोड़ रुपए की बात हो रही है। राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद का 6.4% रहा है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। बजट अनुमान 2023-24 के लिए देखें तो बजट 2023-24 में कुल प्राप्तियाँ और कुल व्यय क्रमशः दो दशमलव कितना सत्ताईस दशमलव दो लाख करोड़ रुपए और 45 लाख करोड़ रुपए होने का अनुमान है। कितना कुल प्राप्तियाँ सत्ताईस दशमलव दो लाख करोड़ रुपए और कुल व्यय की कितनी बात हो रही है? 45 लाख करोड़ रुपए, यानी कि स्वाभाविक सी बात है कि घाटा यहाँ दिखाई दे रहा है। निबल कर प्राप्तियाँ सत्ताईस तेईस दशमलव तीन लाख करोड़ रुपए रहने का अनुमान है। राजकोषीय घाटा जीडीपी के पाँच दशमलव नौ प्रतिशत रहने का अनुमान है। और 2023-24 में राजकोषीय घाटे के वित्त पोषण करने के लिए दिनांकित प्रतिभूतियों से निबल बाजार उधारियाँ ग्यारह दशमलव आठ लाख करोड़ रुपए होने का अनुमान है। सकल बाजार उधारी का अनुमान पंद्रह दशमलव पांच लाख करोड़ रुपए है। और साथ ही सरकार वर्ष 2025-26 तक राजकोषीय घाटे को चार दशमलव पाँच परसेंट से कम करने के लिए इस योजना का पर अड़िग रहने हेतु प्रतिबद्ध भी है। एक लक्ष्य रख लिया है, कब क्या होता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। घाटे की प्रवृत्तियां देखें तो जीडीपी का प्रतिशत राजकोषीय घाटे में ये आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा छह दशमलव सात परसेंट, छह दशमलव चार, छह दशमलव चार, पाँच दशमलव नौ। राजस्व घाटा आप लोगों को दिखाई दे रहा है। ये आप देखेंगे कि दो हज़ार बाईस इक्कीस बाईस वास्तविक हो गया, बजट अनुमान हो गया दो हज़ार बाईस तेईस के लिए, दो हज़ार तेईस बाईस तेईस के लिए संशोधित अनुमान हो गया और दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए बजट अनुमान हो गया इसमें, ठीक है। तो ये आप लोग देख सकते हैं। और राजस्व घाटा में चार दशमलव चार, तीन दशमलव आठ, चार दशमलव एक प्राथमिकता घाट, ठीक है। और प्राथमिक घाटे में आप देखेंगे तीन दशमलव तीन, दो दशमलव आठ, तीन दशमलव जीरो और दो दशमलव तीन। प्रभावी घाटा आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर डाल देता हूं, तो देखते रहिएगा आप लोग, ठीक है, परेशान नहीं होना है। अब आप देखिए भाग बी देख लेते हैं। अभी तो ये कहानी थी भाग ए की, क्या थी? ए की कहानी थी। प्रत्यक्ष कराधान में प्रस्तावित सुधार क्या किए गए? व्यक्तिगत आय कर, तो आप लोग जो टैक्स देखते हैं ना अपनी आय पर, उसी की बात हो रही है। तो व्यक्तिगत आय से संबंधित पांच प्रमुख घोषणाएं हुई हैं। नई कर व्यवस्था में छूट की सीमा बढ़ाकर सात लाख रुपए कर दी गई है। इसका मतलब है कि नई कर व्यवस्था में सात लाख रुपए तक की आय वाले व्यक्ति को कोई कर यानी कि टैक्स नहीं देना होगा। नई व्यक्तिगत कर व्यवस्था में कर ढांचे में में स्लैब की संख्या को घटाकर पांच घटाकर पांच और कर छूट की सीमा को बढ़ाकर तीन लाख रुपए कर दिया गया है। अन्य सुधार में क्या क्या हुआ है? तो मानक कटौती की बात हुई है। नई कर व्यवस्था में वेतन भोगी कर्मचारियों हेतु मानक कटौती को बढ़ाकर पचास हजार रुपये और पारिवारिक पेंशन के लिए कटौती को पंद्रह हजार रुपये पंद्रह हजार रुपये तक करने तक करने का प्रस्ताव किया गया है। एमएसएमई, सूक्ष्म उद्योगों और कुछ पेशेवरों के लिए वैकल्पिक कराधान की सीमा बढ़ा दी गई है, जब तक कि नकद में प्राप्त राशि कुल सकल प्राप्तियों कारोबार के पांच परसेंट से अधिक ना हो। एमएसएमई को किए गए भुगतान के लिए कटौती की अनुमति केवल तभी दी जाएगी जब भुगतान वास्तव में भुगतान के समय पर प्राप्ति में सहयोग करने के लिए किया गया हो। सहकारिता, तो आप देखेंगे इकतीस मार्च 2024 से पहले विनिर्माण शुरू करने वाली नई विनिर्माण सहकारी समितियों पर कर की दर 15% कम होगी और प्राथमिक कृषि सहकारी समितियों और प्राथमिक सहकारी कृषि ग्रामीण विकास बैंकों द्वारा नगद जमा तथा ऋण की सीमा को बढ़ाकर 2 लाख रुपए प्रति सदस्य कर दिया गया है। सहकारी समितियों की नगद निकासी पर स्रोत पर की गई टैक्स कर कटौती को बढ़ाकर 3 लाख रुपए कर दिया गया है। स्टार्टअप की बात करें तो स्टार्टअप्स को आयकर लाभ प्राप्त करने की तिथि को बढ़ाकर 31 मार्च 2024 तक कर दिया गया है। स्टार्टअप्स के लिए हानियों को अग्रेषित करने की अवधि को निगमन के 7 वर्ष से बढ़ाकर 10 वर्ष कर दिया गया है। ऑनलाइन गेमिंग, तो ऑनलाइन गेमिंग पर कर देता को टीडीएस के साथ और निकासी के समय तथा वित्तीय वर्ष के अंत में जीती गई कुल राशि पर कर दे देता के साथ स्पष्ट किया जाएगा। और सोना की बात करें तो सोने के इलेक्ट्रॉनिक गोल्ड रिसिप्ट में परिवर्तन और इसके विपरीत विपरीत को पूंजीगत लाभ के रूप में नहीं माना जाएगा। आयकर से छूट, तो आयकर प्राधिकरण बोर्ड और आयोग जिसकी स्थापना केंद्र और या राज्य सरकार द्वारा आवास, शहर, कस्बे या गांव के विकास के लिए नियामक और विकास गतिविधियों या कार्यों हेतु की गई, उन्हें आयकर से बाहर रखने का प्रस्ताव कहा जा रहा है। अग्निवीर निधि को ई ई ई यानी कि ई ई ई स्तर प्रदान करने और अग्निपथ योजना 2022 में पंजीकृत अग्निवीरों को अग्निवीर कॉर्पस फंड द्वारा किए गए भुगतान को कर के दायरे से बाहर रखने का प्रस्ताव हो रहा है। जो भर्ती तीनों सेनाओं में भर्ती को लेकर आई हुई ना अग्निपथ योजना, अग्निवीरों की कुल आय में की गई कटौती राशि को अग्निवीरों को दिए गए देने का प्रस्ताव जो कि उन्होंने योगदान दिया है या केंद्र सरकार ने उनकी सेवा के लिए उनके खाते में हस्तांतरित किया है। कॉमन आईटी रिटर्न फॉर्म, तो करदाताओं की सेवाओं में सुधार के लिए सरकार ने शिकायत निवारण तंत्र को मजबूत करने की योजना के साथ साथ करदाताओं की सुविधा हेतु अगली पीढ़ी के कॉमन आईटी रिटर्न फॉर्म के लिए एक प्रस्ताव पेश किया है। वर्तमान में आप देखेंगे कि ये प्रस्तावित कर दरें हैं और ये आप देखेंगे वर्तमान आय स्लैब हो गया और जो प्रस्तावित अभी है आय स्लैब उसका बात हो रही है। ये शून्य दो से दो ढाई दो लाख पचास हजार यानी कि ढाई लाख रुपए तक पर जीरो, तीन लाख रुपए तक अब होगा जीरो आपका। पांच परसेंट कब होगा, दो लाख यानी कि ढाई लाख से लेकर पांच लाख रुपए तक होता था वर्तमान में जो अभी चल रहा है, लेकिन प्रस्तावित आने वाले समय में तीन लाख से छह लाख रुपए कर दिया गया है। दस परसेंट अगर आप देखें तो पांच से पांच लाख से साढ़े सात लाख रुपए तक था, अब छह से नौ लाख कर दिया गया इसे। पंद्रह परसेंट आप देखेंगे साढ़े सात लाख से दस लाख रुपए तक था, अब इसे नौ लाख से बारह लाख रुपए कर दिया गया है। बीस परसेंट आप देखेंगे दस से बारह लाख रुपए तक था, अब बारह से इसे पंद्रह कर दिया गया है। पच्चीस परसेंट आप देखेंगे बारह लाख से पंद्रह लाख रुपए तक था, इसे नहीं परिवर्तित किया गया। तीस परसेंट ये आप देखिए पंद्रह लाख रुपए से ऊपर, ये पंद्रह लाख रुपए से ऊपर रखा गया है, तो ये भी आप लोगों को याद रहेगा।
अप्रत्यक्ष कराधान हेतु प्रस्तावित सुधार क्या क्या रखे गए? सीमा शुल्क, तो वस्तु और कृषि के अलावा अन्य सामानों हेतु मूल सीमा शुल्क दरों की संख्या 21 से घटाकर 13 कर दी गई है। निर्दिष्ट सिगरेट्स पर राष्ट्रीय आपदा आकस्मिक शुल्क में लगभग 11% की वृद्धि की गई है। तो याद रखिए, सिगरेट पीने वालों आप लोगों के लिए महंगाई हो गई है। शुल्क में वृद्धि सोने और प्लेटिनम से बनी वस्तुओं में वृद्धि, चांदी की डोर, बार और वस्तुओं पर आयात शुल्क बढ़ा दिया गया है। शुल्क से छूट, तो मिश्रित संपीड़ित प्राकृतिक गैस में निहित संपीड़ित बायोमास परीक्षण एजेंसियों जो परीक्षण या फिर प्रमाणन उद्देश्यों हेतु वाहनों, ऑटोमोबाइल उपकरण घटकों, उपप्रणालियों या तथा टायरों का आयात करती हैं। साथ ही इलेक्ट्रिक वाहनों की बैटरी हेतु लिथियम आयन सेल निर्माण के लिए निर्दिष्ट मशीनरी पर सीमा शुल्क की समय सीमा को बढ़ाकर तीन इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस कर दिया गया है। रासायनिक उद्योग में प्रयुक्त विकृत इथल एल्कोहल की बात हो रही है। सीमा शुल्क कानूनों के कानूनों में विधायी परिवर्तन, तो सीमा शुल्क अधिनियम उन्नीस सौ बासठ को संशोधित किया जा रहा है ताकि आवेदन दायर होने के बाद समाधान हेतु अंतिम निर्णय लेने के लिए नौ महीने की समय सीमा निर्धारित की जा सके। Anti dumping duty, countervailing duty और सेफगार्ड उपायों के उद्देश्य एवं दायरे को स्पष्ट करने के लिए सीमा शुल्क अधिनियम को संशोधित किया जाएगा। केंद्रीय वस्तु एवं सेवा कर अधिनियम में भी किए जाएंगे बदलाव। जीएसटी 2017 में आया था ना, उसी की बात हो रही है। जीएसटी के तहत अभियोजन शुरू करने हेतु कर की न्यूनतम राशि एक करोड़ रुपए से बढ़ाकर दो करोड़ रुपए की जाएगी। कर के लिए चक्रवृद्धि राशि को कर राशि के पचास से एक सौ पचास परसेंट से घटाकर पच्चीस से सौ परसेंट कर दिया जाएगा। कुछ अपराधों को अपराध की श्रेणी से बाहर किया जाएगा। रिटर्न या स्टेटमेंट दाखिल करने की अवधि नियत तारीख से अधिकतम तीन वर्ष तक सीमित होगी। अपंजीकृत आपूर्तिकर्ता और कंपोजिशन करदाताओं को ई कॉमर्स ऑपरेटरों के माध्यम से माल की अंतर्राज्य आपूर्ति करने की अनुमति दी जाएगी। तो ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये प्रत्यक्ष कर प्रस्ताव एमएसएमई एमएसएमई और पेशेवर सूक्ष्म उद्यमों और पेशेवरों के लिए वैकल्पिक कराधान की सीमा को तीन करोड़ और पचहत्तर लाख तक बढ़ाया जाएगा। चलिए ये भी देखिए, सहकारिता विनिर्माण गतिविधियां शुरू करने वाली नई समितियों समितियों को पाँच पंद्रह परसेंट की कम कॉरपोरेट कर लाभ होगा। सहकारी समितियों को टीडीएस के लिए नकदी आहरण पर तीन करोड़ की उच्चतम सीमा की बात हो रही। स्टार्टअप्स, ये आप लोग देख चुके हैं, स्टार्टअप द्वारा आयकर लाभ प्राप्त करने के लिए तारीख बढ़ाकर इकतीस मार्च 2024 कर दी गई है। आवासीय घरों में किए गए निवेश पर पूंजीगत लाभों की से कटौती की सीमा दस करोड़ रुपए। अग्निवीरों को अग्निवीर कॉर्पस फंड से मिलने वाले भुगतान में टैक्स से छूट की बात हो रही है। और अप्रत्यक्ष कर में देखें तो समुद्री उत्पाद, सिम्प फीड के घरेलू विनिर्माण के लिए मुख्य इनपुट पर शुल्क में कमी, प्रयोगशाला निर्मित हीरा, इनके विनिर्माण में प्रयुक्त बीजों पर सीमा शुल्क को घटाया जाएगा। बहुमूल्य धातु, सोने प्लेटिनम से बने सामानों पर सीमा शुल्क में वृद्धि, चांदी से निर्मित डोरे, बार सामानों पर आयात शुल्क में वृद्धि की बात हो रही है। संप्रेषित रबर, सम सम्मिश्रित रबर पर बेसिक सीमा शुल्क को 10 परसेंट से बढ़ाकर 25 परसेंट करने की बात हो रही है।
सिगरेट, तो विनिर्दिष्ट सिगरेटों पर राष्ट्रीय आपदा आकस्मिकता शुल्क में लगभग 16% की वृद्धि की बात हो रही है। कितना भी इस पर आप देखिए बढ़ा दीजिए, लेकिन लोग पिएंगे तो पिएंगे ही। अब रुपया कहाँ से आएगा और कहाँ जाएगा, ये आप लोग जरूर चार्ट याद रखिएगा, इससे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। जैसे एक रुपये में आप लोग ले लीजिए या 100% मान लीजिए कि आपका एक रुपये में कहाँ से कहाँ से कितना आ रहा है और कहाँ कहाँ जा रहा है। तो आयकर से कितना आएगा, 15% आएगा। कितना रुपये कहाँ से आएगा, यानी कि इनकम कहाँ से होगी, तो 15% आयकर से होगा और केंद्रीय उत्पाद शुल्क से 7% होगा और ऋण और अन्य देताओं से कितना, 34% होगा और निगम कर से 15%, वस्तु एवं सेवा कर और अन्य करों से 17% होगा, सीमा शुल्क से 4%, ऋण रहित पूंजीगत प्राप्तियों से 2%, कर रहित प्राप्तियों से 6% रहेगा। रुपया जाएगा कहां, आ तो गया आपके पास, अब जाएगा कहां, तो अन्य व्यय में 8% होगा, पेंशन में 4% होगा, ब्याज भुगतान 20% करना होगा। मान लीजिए भाई आप लोगों को किसी महीने में जरूरत पड़ी, आप लोगों ने दोस्त से किसी से उधार ले लिए तो या किसी साहूकार से ले लिए, तो आपको ब्याज भी तो देना होगा। तो उसी की बात हो रही कि उसका ब्याज भुगतान में 20% जाएगा। देख लीजिए एक बड़ा हिस्सा जा रहा है, क्या जा रहा है, बड़ा हिस्सा जा रहा है। और आप देखें केंद्रीय क्या, केंद्रीय प्रायोजित योजनाओं में 9% जो केंद्र के द्वारा योजनाएं चलाई जाती, करों और शुल्कों में राज्यों का हिस्सा 18% रहेगा और वित्त आयोग और अन्य अंतरण 9%, केंद्रीय क्षेत्र की योजनाओं में 17%, रक्षा में 8% खर्च होगा, सब्सिडी में 7% होगा। सब्सिडी आप देखते हैं किसानों को दे दी जाती है, कई और क्षेत्रों में दी जाती है, तो उन्हीं के लिए बात हो रही है, ठीक है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि आपके बजट का एक ओवरव्यू हम लोगों ने ले लिया है। आपका अब कोई सवाल बचा हो, मेरे लिए कोई सुझाव बचा हो, तो आप लोग जरूर नीचे दे सकते हैं, ठीक है। और एक से दो बार इस क्लास को देखेंगे आप लोगों का कवर हो जाएगा, समझ में आ जाएगा। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। बाकी मेरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ हमेशा है और हमेशा रहेंगी।